तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे घी, जिसे हम malai से तैयार करेंगे। जो आप मार्केट से घी लाती हैं उससे हंड्रेड परसेंट प्योर घी घर पर बनाइए। इस घी का यूज हर खाने में कर सकती हैं। तो चलिए हम घी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें मलाई चाहिए। तो मलाई बनाने के लिए मैं यहाँ पर देखिए मैंने दूध को अच्छी तरह से गर्म कर लिया था धीमी आंच पर, और इसे गर्म करने के बाद ठंडी होने के बाद मैंने रख दिया था फ्रिज में। तो छः से सात घंटे में मैंने ये मलाई निकाला है। देख सकती हैं इस एक लेयर मलाई का बैठ गया है और अच्छी तरह से नाइफ से इसे हम किनारे से निकाल देंगे और एक किसी छनौटा या छन्नी से इसे हम सारे मलाई को ऊपर की तरफ निकाल लेते हैं। जो एक्स्ट्रा दूध है उसी में हम छोड़ देंगे। तो आप देख सकते हैं कितना मोटा लेयर मलाई का बैठा हुआ है। तो इसी तरह सारे मलाई को स्टोर कर लेते हैं हम। तो मैंने यहाँ पर छः दिन का मलाई लिया हुआ है और बहुत ही अच्छा से मलाई निकल जाता है। इसे मैंने फ्रिज में रखा हुआ था। तो जब हमें घी बनाना होगा तो हम मलाई को आधे घंटे पहले फ्रिज से निकाल देंगे। तो मैंने यहाँ फ्रिज से आधा घंटा पहले मलाई को निकाल दिया था। अब देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लिया है मिक्सर जार। बहुत ही आसान तरीके से इसमें घी जो है निकल जाता है। तो मैंने आधा मलाई को मिक्सर जार में डाल दिया है, क्योंकि एक बार में ये नहीं आएगा। तो इसे रुक रुक के हम चलाएंगे मिक्सर में, एक बार में नहीं चलाएंगे, इसे हम रोक रोक कर चलाएंगे। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने रोक रोक चला दिया है। अब इसमें थोड़ी सी पानी की आवश्यकता होगी, तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ी सी पानी। पानी आपका नॉर्मल होना चाहिए, क्योंकि हमने फिर से निकाला है मलाई को, तो मलाई हमें ठंडी है। इसे फिर हम चलाएंगे मिक्सर जार में। तो देखिए मैंने दो से तीन बार अच्छी तरह से इसे घुमा लिया है रोक रोक कर, और मक्खन जो है अच्छा था ऊपर हमारा आ गया है। तो देख सकते हैं मक्खन कितना अच्छा निकला हुआ है। इसी तरह मक्खन को हम ऊपर करके निकाल लेते हैं। तो यहाँ देखिए ना मक्खन निकाल दिया है। वैसे तो घी निकालने का बहुत से तरीका होता है, या तो आप मथनी से निकाल सकती हैं। तो मैं यहाँ तो मिक्सर जार का यूज कर रही हूँ। इसमें बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही जल्दी से हमारा मक्खन जो है निकल जाता है। तो यहाँ पर जो दूध है उसे हम अलग कर देते हैं और जो हमने बचा कर रखा था मलाई को उसमें फिर डाल देंगे। इसे भी हम ग्राइंड करेंगे। तो इसे भी हम हल्के हल्के चलाएंगे रुक रुक कर। तो ढक्कन लगाने के बाद इसे हम थोड़ा सा पानी भी डाल देते हैं इसी में। इसे हम रोक रोक कर चलाएंगे। तो देख सकते हैं मैंने इसे रोक रोक कर चला लिया है और इस तरह से मक्खन हमारा निकल चुका है। तो दोस्तों छः दिन की मलाई का हमारा जो इतना सारा मक्खन निकला हुआ है, अब बहुत ही जल्दी से ये मक्खन भी निकल जाता है। तो मक्खन निकालने के बाद इसे हम थोड़ा सा और ठंडे पानी से धोएंगे, क्योंकि जो इसमें एक्स्ट्रा दूध है वो निकल जाए। तो इस तरह से जो हमारा घी है अच्छी तरह से निकलेगा। तो मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है कढ़ाई में और मैं यहाँ पर डालूँगी पानी। तो मैंने यहाँ पर लिया है ठंडी पानी फ्रिज का। इससे क्या होता है, जो एक्स्ट्रा दूध में का है अच्छी तरह से निकल जाएगा और मक्खन हमारा बिल्कुल ही अलग हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं मक्खन हमारा बिल्कुल अलग हो चुका है। तो जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी है उसे हम निकाल देते हैं।
तो चलिए इसे निकाल लेते हैं पानी को। तो अब देख सकते हैं मक्खन हमारा निकल चुका है बहुत ही अच्छे तरीके से। अब इसे हम गर्म करेंगे घी निकालने के लिए। तो मैंने यहाँ गैस को जला दिया है और धीमी आंच में इसे हम सात से आठ मिनट के लिए पकाएंगे चलाते हुए। तो करीब यहाँ तीन से चार मिनट हो चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मक्खन अच्छी तरह से पिघल चुका है। इसे और थोड़ा पकाना बाकी रह गया है, तो इसे और थोड़ा सा पका लेते हैं दो से तीन मिनट के लिए। तो इसे लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं तीन से चार मिनट और पकाए हमने इसको। तो यहाँ अच्छी तरह से घी हमारा है निकल चुका है। तो देख सकते हैं दोस्तों घी निकल चुका है, गैस को हमने बंद कर दिया है। अब इसे ठंडी होने के बाद इसे छानेंगे। तो यहाँ पर देखिए घी हमारी अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है, इसे अब छानेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं कितना अच्छा घी हमारा निकला हुआ है, बिल्कुल ही प्योर। और मैं आपको यहाँ पर वजन करके दिखा दे रही हूँ कि छः दिन का मलाई का कितना हमारा घी जो है निकला हुआ है। तो आप लाइव देख सकते हैं कितना हमारा घी निकला है। तो छन्नी में से छानेंगे। बिल्कुल ही घर का प्योर घी निकालिए, इसे हर जो भोजन बनाएंगे वो स्वादिष्ट बनेगा। तो बिल्कुल ही दानेदार हमारा जो घी है तैयार होगा। तो आप देख सकती हैं छः दिन की मलाई का हमने करीब 500 ग्राम घी निकाला हुआ है। तो इस घी से आप कोई भी व्यंजन बनाइए या किसी चीज़ में डालिए, बहुत ही अच्छी सुगंध इसमें आती है। तो दोस्तों घी हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अगर आपको इस वीडियो में कुछ समझ में ना आया हो तो कमेंट ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।